Hello my dear, स्वागत है जी। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और कुशलता से होंगे। वैसे तो है ना, वीडियो टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम बालों के लिए एक अमेजिंग सी रेमेडी बनाने वाले हैं, जो कि बालों को डाई भी करेगी और बालों को डैमेज भी नहीं करेगी। तो मैंने ये रेमेडी इसलिए बनाई है कि जो वाइट हेयर्स का ना प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होता जा रहा है लोगों में, और जो छोटी सी उम्र में ही ना काफ़ी लोगों के ना ना बाल अभी से वाइट हो रहे हैं, वक्त से पहले सफ़ेद बाल होना शुरू हो जाते हैं। तो आज मैं ना एक अमेजिंग सी रेमेडी लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, और इसको अगर आप रेगुलर यूज कर लेते हैं एक मंथ के लिए तो आपके बाल कसम से वो डाई हो जाएंगे और फिर आपको केमिकल डाई करने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा और आपके बालों से ना कलर भी नहीं उतरेगा। बस फर्स्ट टाइम से ही आपके हेयर्स के ना अलग ही ना डिफरेंस देखने को आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही ईजी सी सिंपल सी रेमेडी है और आज इसी रेमेडी के साथ मैं आपको एक, एक इतना ज़बरदस्त हेयर ऑयल बनाना बताऊंगी। अगर उसको बनाकर आप लगाते हैं तो आपके बालों में कलर भी होगा और साथ ही साथ ऐसा तेल है जो आपने शायद अभी तक यूट्यूब पे नहीं देखा होगा। बहुत ही सिंपल, सिर्फ दो चीज़ों से एक ऐसा ऑयल बनके तैयार होगा जो बालों को कलर भी करेगा और साथ ही आपके बालों को डैमेज होने से बचाएगा, बालों को झड़ना भी रोक देगा। तो वीडियो में ज़रूर बने रहिए। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको डाई बनाना बताया है और बहुत ही सिंपल तरीके से आपको एक तेल बनाना बताया है। तो बहुत ही ईजी है और सिंपल है, बहुत ही कम है ना इंग्रेडिएंट्स है ना इसमें हमने डाले हैं और तन की हमारी ये तैयार हो गई यहाँ दो रेमेडी। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना बढ़ते हैं हम अपने वीडियो की तरफ और इस रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जी सबसे पहले आपको क्या करना है, जो हमारी पहली रेमेडी है चलिए हम वो तैयार करते हैं। तो आपको लेना है यहाँ सबसे पहले चुकंदर। अब चुकंदर का नाम सुन के आप सोचेंगे वीडियो स्किप कर दीजिए, अरे देखिए तो आगे मैं कर क्या रही हूँ, क्या बना रही हूँ यहाँ पर। तो चुकंदर ले लीजिए। तो आपको उसका करना है वॉशअप करना है आपको उसको अच्छे से। वॉशअप करने के बाद आपको करना है इनको पील ऑफ, ठीक है। पील करने के बाद आपको उनके बहुत छोटे छोटे पीस कट कर लेना है। कट करने के बाद आपको करना है इनको साइड में। अब इनको साइड में रख दीजिए। अब उसके बाद आपको लेना है यहाँ पर एक लोहे का बर्तन। जी हाँ, एक लोहे की कढ़ाई ले लीजिए, एक लोहे का भगोना हो आपके पास, लोहे का कोई भी बर्तन हो, इतना है कि हमारी रेमेडी बन के तैयार हो जाए। इस तरह के आकार का आपको लोहे का बर्तन लीजिए, क्योंकि ना लोहे का जो बर्तन लेते हैं तो उसमें ब्लैक कलर जो होता है तो उसका ब्लैक कलर लोहे की कढ़ाई में होने की वजह से हमारी रेमेडी में वो छूट जाता है और रेमेडी में जब वो आ जाता है तो हमारे बालों की ना उम्र बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि ना लोहे के बर्तन में गुडनेस बहुत अच्छी होती है। तो अब आपको इस लोहे की ना कढ़ाई में लेना है नारियल का तेल। जी हाँ, अब इसमें आप नारियल का तेल में ले लीजिए और इसको हल्का सा गर्म होने के लिए रख दीजिए। अब गर्म होने के लिए हम वेट करना है। जब ये गर्म हो जाए हल्का सा गुनगुना, फिर आपको इसमें क्या करना है, अब आपको मिलाना है यही बारीक कटे हुए चुकंदर। जी हाँ, जो हमने अभी चुकंदर लिए ना, जितना हो सके आप उतना बारीक काट लीजिए, बहुत अच्छा होगा। तो इसको है ना आप काट कर अब जो हमने लिए हैं तो इसमें हम चुकंदर इसमें डाल देंगे।
अब चुकंदर को इसमें पकने दीजिए। चुकंदर जब इसमें पकेंगे तो इसमें हल्का सा ना कलर आना लगेगा। देखिए जैसे कि नहीं दिख रहा है, जब ये थोड़ा सा अपना कच्चापन छोड़ देगा चुकंदर। अब इसमें हम मिलाएंगे एक और इंग्रेडिएंट्स, क्या मिलाना है तो वो यहाँ पर आपको दिख सकता है। तो देखिए थोड़ा सा ये पक गया है, जी हाँ। अब हमें मिलाना है इसमें गुड़हल के फूल। तो कुछ थोड़े से दो से चार ना आप फूल ले लीजिए, गुड़हल के सूखे लेना है, ड्राई लेना है आपको, ताज़े फूल मत लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पे बना रहे हैं अपना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट खास तेल, ठीक है जी। तो अब आपको इसमें डाल देना है ये गुड़हल के फूल। अब हमें इसे 20 मिनट के लिए पकने देना है और हमें बिल्कुल धीमी आंच पे पकाना है, ज़्यादा है ना तेज़ आंच में मत पकाइए। ये है ना इसमें अपना कलर है ना जब तक रिलीज कर देगा, 20 मिनट तक इसको है ना लो फ्लेम में पकने दीजिए। तो जितना लो फ्लेम में पकेगा उतने ही ना अच्छे से ये हमारा तेल बनके तैयार होगा। तो ये जो विधि है आपको मैं बता रही हूँ, आपके बालों को ना रंगने में मदद करेगी और बालों को घना लंबा और ना लंबे करने में सहायता भी बहुत ज़्यादा करेगी। तो देखिए 20 मिनट होने के बाद बहुत अच्छे से बड़े तरीके से ये बन चुका है और इसने अपना कलर भी इसमें काफ़ी अच्छे तरीके छोड़ दिया है। अभी इसमें कम कलर आया है, हल्का फुल्का आपको शायद ना दिख रहा होगा, शायद वीडियो में ना अच्छे से ना कवर नहीं हो पा रहा होगा ज़्यादा रोशनी की वजह से। तो देखिए इस तरह से। अब आपको क्या करना है, कर देना है गैस को बंद। अब इसी तरह से ये ना जो तेल है इसी तरह से रात भर के लिए इसे आप कढ़ाई में रखा छोड़ दीजिए। रात भर जब आप इसे छोड़ देंगे, ढक कर रख दीजिए, फिर अगले दिन है ना आपको क्या करना है देख सकते हैं ना, ये ना अगले दिन की मैं आपको क्लिप दिखा रही हूँ, आप जैसे कि देख सकते हैं दूसरे दिन का ना ये क्लिप है। तो अब ऐसा ये पूरी तरह से हमारा hair color है ना, हेयर ऑयल तैयार हो चुका है। मतलब हमारा यहाँ पर जो हेयर ऑयल है ना वो तैयार हो चुका है अच्छी तरह से। देखिए कलर भी रात भर में इसने अच्छी छोड़ दिया अपना, और हमारा यहाँ पे हल्का सा रेड कलर का ऑयल बन के तैयार हो चुका है। ये है ना जो तेल आपके बालों को ना वाइट होने से ना रोकेगा, और साथ ही आपके बाल रूखे बेजान डैमेज हैं या बढ़ नहीं रहे हैं, बालों का झड़ना शुरू होता है या कम नहीं हो रहा है या झड़ने लगे हैं, बाल बढ़ नहीं रहे हैं, धूमू बाल हो गए हैं, कुछ भी प्रॉब्लम है आपके बालों की ए टू जेड इस तेल से ख़त्म हो जाएगी। इसे आप लगाइए, ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा ना आपको रिजल्ट मिलेगा। बस इसे ना जैसे नॉर्मल तेल लगाती है ना उसी तरह से उसका इस्तेमाल कीजिए। पूरी तरीके से ना कुछ भी आपको तामझाम नहीं करना, बहुत सिंपल तरीके से आप ये तेल बना लीजिए और बनाकर इसे आप एक महीने के लिए स्टोर कर लीजिए। ये हो गया हमारा हेयर कलर ऑयल बन के रेडी। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम दूसरी रेमेडी की तरफ। ले लेना है आपको दो चुकंदर फिर से जी, ठीक है जी, दो चुकंदर ले लीजिए, अच्छे से बारीक बारीक टुकड़ों में काट कर इस तरह से देख सकते हैं, इतने बारीक टुकड़े कर लीजिए। चलिए इसको भी एक साइड रख देते हैं। अब हमें लेना है एक बर्तन, उस बर्तन में आप लीजिए कम से कम दो गिलास पानी। आप चार गिलास पानी ले लीजिए, दो गिलास पानी लीजिए, जितना भी आप बनाना चाहते हैं, लेकिन इसकी क्वांटिटी भी बहुत ज़रूरी है, आपको ध्यान रखना है कि कितना हमें बनाना है, कितना हमें इसमें घटाना है। तो आप यहाँ पे दो है ना गिलास पानी लीजिए, बड़े गिलास पानी लेने के बाद अब इसमें हमें मिलाना है यही चुकंदर बारीक कटे हुए दो। अब हमें मिलाना है इसमें गुड़हल के फूल।
गुड़हल के फूल मिला लीजिए, सूखे गुड़हल के फूल हैं ये चार से पाँच छः ना आप इसमें अच्छे से तोड़ तोड़ के, क्योंकि ये ड्राई हैं तो कड़क हो जाते हैं सूखने के बाद, इसमें अच्छे से फोड़ के इसमें डाल दीजिए तोड़कर। अब आपको इसको पकाना है। जब इसको पकाएंगे तो जो चुकंदर है और गुड़हल के फूल का जो है ना अर्क है इस पानी में अच्छे से आ जाएगा और गाढ़ापन आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये बहुत अच्छी तरीके से उबल चुका है और एक गिलास हो गया है। मैंने दो गिलास पानी लिया था, ये गिलास मैंने इसको कर लिया उबलने के बाद, पकाने के बाद अच्छे से। जब ये ना फुल बॉयल हो जाए तो अब कर देना है आपको गैस बंद। इस तरीके से इसका ना पकाना है और फिर आपको है ना गैस बंद कर देना है। फिर इसके बाद आपको लेना है एक लोहे की कढ़ाई, जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ ब्लैक कलर के लोहे की कढ़ाई लेना होनी चाहिए आपकी। और इसका ना जो कलर होता है ना बहुत अच्छा आता है, इसमें पिगमेंट है ना बहुत अच्छी तरह से होती है ना बालों के लिए और ठीक भी होता है ये। उसके बाद आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे मेहंदी लेनी है। मेहंदी आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, निपुर ले सकते हैं या खुली मेहंदी ले सकते हैं। आप जो पैकेट है ना मेहंदी का यूज करते हैं अपने बालों में वो ले सकते हैं। मैं यहाँ पे निपुर मेहंदी यूज कर रही हूँ, आप जो करते हैं वो कर लीजिए। अब इसको कढ़ाई में डाल दीजिए मेहंदी को अच्छे से। अब जो मिक्सचर हमने अभी रेडी किया था ना, वही है ना चुकंदर और गुड़हल के सूखे फूलों का, अब उसको आपको इसमें चमचे की हेल्प से इसमें डाल देना है। आपको डालते जाना है और इसको मेहंदी मिक्स करते जाना है। आपको यहाँ एकदम उठा कर है ना नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा लेकर मिलाते जाना है ताकि जो henna है मिक्स हो और किसी तरह के उसमें लम्स ना बने। डालते जाइए, हल्के हल्के हाथों से मिक्स करते जाइए और देखते जाएं कितने में ये जो पेस्ट है हमारा बन के तैयार हो रहा है। जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ उसी तरह से। तो देखिए इस तरह से ना जो पेस्ट है रेडी होना चाहिए आपका। हमने यहाँ पर इसको मिक्स कर दिया अच्छे तरीके से। तो इस तरह से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद क्या करना है, अब आप देखेंगे कि ये क्रीमी पेस्ट में आ गया है, किसी तरह की इसमें लम्स भी नहीं है, बहुत अच्छे से हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह से आप बना लीजिए। अब आपको इसको है ना ढक देना है और एक रात के लिए छोड़कर ऐसे ही रख देना है। ढककर रख दीजिए ऐसे इसे एक रात के लिए, रात भर के लिए रखना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ दीजिए, लेकिन बेहतर है कि आप ना लोहे के बर्तन में मेहंदी घोली है तो इसे ना रात भर के लिए ढककर रखें, बहुत ज़्यादा बेस्ट होती है। और लोहे की कढ़ाई में अपना है ना जो ब्लैकपन होता है ना लोहे की कढ़ाई में मेहंदी का छूट जाता है और जो रिजल्ट भी ना बहुत बेहतरीन आते हैं आपके बालों के ऊपर। तो देख चलिए अब मैं इसे रात भर के लिए छोड़ देती हूँ। तो जी ये है नेक्स्ट डे की क्लिप, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह की कंडीशन में ये हमारा henna hair pack, क्योंकि मैंने इसे ब्लैक कलर की कढ़ाई में डाला था तो इसने अपना कलर भी छोड़ दिया है। तो देखें तो ये मेहंदी है ना जो ब्लैक कलर के फॉर्म में आ गई है। तो जी अब आपको यहाँ पर मैं बाल दिखा रही हूँ और इन पर है ना किसी किस्म की तरह की डाई भी इन्होंने नहीं की है। सफ़ेद बाल होना शुरू हुए हैं कुछ समय से ही, तो उन्होंने अपने बालों में भी कोई कलर भी नहीं किया है, किसी तरह की कोई डाई भी नहीं लगाई है। तो जो है ना ये किसी तरह के ना hair color का यूज नहीं करती हैं। अगर आपको यूज करना है मार्केट वाली डाई, अगर जैसे कि ना आप कर सकते हो, इमरजेंसी जल्दी कहीं जाना है तो आप कर सकते हो, मगर वो बालों को डैमेज कर देगी। ये हंड्रेड परसेंट है, वो बालों को डैमेज कर देगी।
दस मिनट के पाँच मिनट के अंदर आपके बालों को ब्लैक तो कर देगी, बरगंडी कर देती है, जो भी आप कलर यूज करते हो, बट कुछ समय बाद वो आपके बालों की बिल्कुल चमक छीन लेगी, रूखेपन हो जाएंगे आपके बाल और प्लस आपके बाल दो से चार बाल सफ़ेद हैं और बाद में वो दस से बारह बाल आपके सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे। ये होता है केमिकल वाले ना डाई का और hair color का काम। तो अगर आप अपने बालों को बचाना चाहते हो तो प्लीज़ आप है ना अपने बालों में मेहंदी का ही यूज करें, अलग-अलग तरीके से बालों में मेहंदी लगाएं। वरना अगर आपको अपने बाल ख़राब करना है दोस्तों, आपकी चॉइस के हिसाब से बोल रही हूँ, तो आप है ना डाई इस्तेमाल कर सकते हो, वरना मैं तो आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप अपने बालों में कभी भी केमिकल वाले hair color या हेयर डाई लगाएं। आप जितना हो सके henna पैक लगाइए। henna मतलब जितनी मेहंदी है आप ना अच्छे से अलग-अलग तरीके से घोलिए, कभी लोहे के बर्तन में तो कभी बिना लोहे के बर्तन में, स्टील के बर्तन में, उस तरह से आप मेहंदी घोल के अपने बालों में लगाइए, आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे, आपके बाल डैमेज भी नहीं करेगी मेहंदी को, वो natural henna colour hair dye होती है। अब आपको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा बकबक करती हूँ, प्लीज़ गाइस ये बकबक नहीं है, ये मैं आपको जानकारी दे रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं और जो मुझे अभी देख भी रहे हैं मेरी वीडियो को, वो अच्छे से चीज़ों को समझ पाएँ और अपने बालों को ख़राब होने से बचा सकें। तो चलिए ये देखिए यहाँ पे मेहंदी का मैं अब आपको रिजल्ट दिखा रही हूँ। तो अब आपको है ना अपने बालों पर है ना हाथों से है ना इसको अप्लाई करना है, अप्लाई करते जाना है, बहुत अच्छे से अप्लाई कर लीजिए, बालों पार्टीशन कर लीजिए अच्छे से ना, बालों के ना टिप्स से लेकर रूट्स तक लगा लीजिए, मतलब ऊपर से अच्छे से बालों के ना एक लेयर लीजिए, फिर उसको अच्छे से पूरे नीचे तक लगाइए बालों की लेंथ तक, फिर अच्छे तरीके से ना आप लगा कर कवर कर लीजिए। देखिए गाइस मैं मेहंदी लगा रही थी, आप मेरे मेहंदी लगाते समय मेरे हाथ देख सकते हैं कलर होना शुरू हो गए हैं, थोड़ा हल्का सा ब्राउन कलर आ रहा है। बट जब आप बालों में ना देखेंगे तो ना ही ज़्यादा डार्क बरगंडी दिखेगा ना ज़्यादा डार्क ब्राउन दिखेगा, हल्का सा बीच का शेड दिखेगा जो ब्लैकनेस में भी आता है। और प्लस जब आप धूप में खड़े होंगे तो है ना बाल आपके हल्के से साइन भी मारेंगे और प्लस है ना आपके बालों में हल्का सा कलर दिखाई देगा। तो इस तरह से आपके बालों में एक ब्राउन कलर भी मिल जाएगा, बरगंडी कलर भी मिल जाएगा। तो देखिए ये मेहंदी लग चुकी है। अब मेहंदी आपको कब तक लगा कर रखना है अपने बालों में, तो मिनिमम आपको तीन घंटे तक अपने बालों में मेहंदी लगा कर रखना है। तो इस तरह से ना आप लगा लीजिए और तीन घंटे बाद अपने बालों को साफ़ कर लीजिए। आपके बाल डैमेज नहीं होंगे, कोई केमिकल नहीं है इसमें, कोई भी ना इसमें ना आपकी सोचे हमने बहुत ज़्यादा तामझाम किया, कुछ भी नहीं, सिंपल तरीके से हमने यहाँ पर मेहंदी बनाई है और बालों में अप्लाई की है। और काफ़ी ना बाल देखिए सॉफ्ट दिखते हैं। अभी मैंने सिर्फ ना गीले बालों में आपको दिखा रही हूँ और गीले बालों में हल्का सा कलर, पहले की ना क्लिप मैंने दिखाई है शायद आपको इसमें कि बाल पहले इनकी डैमेज थे, रूखे थे, बेजान थे, कोई कलर नहीं था इनके बालों में। अब देखिए आप बाल थोड़ा कलर भी है, साइन भी है और अभी गीले हैं बाल, आप देख सकते हैं। जब मैं ना बाल में सुखा दूंगी ना, ड्राई कर दूंगी, तो देखिए अब इनके बालों में कलर भी कितना प्यारा दिख रहा है। ये होता है henna का परफेक्ट रिजल्ट। बालों को henna है ना जब लगाते हैं तो डैमेज नहीं करती है। देखिए यहाँ बाल सॉफ्ट भी हो गए हैं और कलर भी बालों में आ गया है।
तो आप अपने बालों में henna अप्लाई ज़रूर कीजिए, बहुत अच्छी डाई होती है henna, बहुत अच्छा ना hair color भी होता है। तो ये इनका रिजल्ट है ना फर्स्ट टाइम का है। जब आप इसे रेगुलर करते रहेंगे तो दिन पर दिन आपके बालों में कलर बढ़ता जाएगा, बरगंडी सेट होता चला जाएगा, नेचुरली आपके बालों में बरगंडी कलर होता चला जाएगा। जब आप है ना इसे धूप में खड़े होंगे ना, शाइनिंग देता हुआ नजर आएगा और आपको बाजार वाली ना डाई करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। गाइस उम्मीद रखती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आ गया हो तो ना इसको ना एक लाइक किए बिना तो बिल्कुल मत जाइएगा और शेयर कर दीजिएगा। और गाइस अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन का जो बगल में बटन है ना उसको दबा दीजिए, जिससे मेरी हर एक रेमेडी को देख पाएँ। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।